रेस्टोरेंट जैसे fried rice आज हम घर पर बनाएंगे, तो फ्रेंड्स वीडियो को देखिए, अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा।
हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ।
हम एक कोई चौड़े मुंह वाला बर्तन ले लेंगे, जैसे कि एक भारी कढ़ाई, नॉन स्टिक या कोई भी ले सकते हैं, पैन भी ले सकते हैं। गैस को ऑन कर लीजिए। कढ़ाई में हम डालेंगे दो टेबलस्पून तेल। तेल को अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। जब अच्छे से गर्म हो जाए, एकदम बढ़िया हॉट हो जाए, तो इसमें हम हरा लहसुन डाल देंगे, ग्रीन गार्लिक। अगर आपके पास ये नहीं है तो सफ़ेद लहसुन डाल सकते हैं। सब्जियां डालने के टाइम में तेल अच्छी तरह से गर्म होना चाहिए। इसके बाद हम डालेंगे गाजर बारीक कटा हुआ। सब्जियां कम या ज़्यादा अपनी पसंद के हिसाब से आप कर सकते हैं। और इसके बाद अब हम डालेंगे बीन्स बारीक कटी हुई। सारी सब्जियां एक ही साइज़ में कटी हुई होनी चाहिए। थोड़ा सा शिमला मिर्च डाल दिया है मैंने। अब सभी चीज़ों को हाई फ्लेम पर ही इन्हें फ्राई करेंगे तेल के साथ में। अभी हम नमक वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। सब्जियों को ज़्यादा नहीं पकाना होता है, सिर्फ आधा पकाना होता है। चाइनीज़ आइटम कोई भी बनाएं या फिर fried rice जैसे आप बनाएं तो आंच को पूरा टाइम हाई ही रखना होता है। इसके लिए हर चीज़ को बराबर स्टर करना रहता है, जैसे कि सब्जियां हो गया या बाद में जब आप राइस डाल देंगे उसके बाद भी। जब आपको लगे कि सब्जियां थोड़ी सी पक गई हैं तब हम इसमें डाल देंगे विनेगर। विनेगर बहुत अच्छा फ्लेवर भी देता है और थोड़ा सा कड़क भी रहता है सब्जियों को। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा हरा वाला प्याज डाल दिया है। प्याज यहाँ पर ऑप्शनल है, आप सफ़ेद या लाल कोई भी जो प्याज होता है उसे भी डाल सकते हैं। विनेगर एकदम लास्ट में डालना होता है, अगर नहीं खाना पसंद करते हैं तो ना डालें, बहुत थोड़ा सा ही डालना होता है। ज़्यादा डाल देंगे तो आपके राइस जो हैं वो खट्टे हो जाएंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दीजिए। अब इन्हें इससे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। देखिए मैंने जैसे बराबर इनको चलाया है ना, और बहुत ज़्यादा अगर तेल कम होगा तो आपके चावल बहुत ही ज़्यादा ड्राई रहेंगे, रूखे रहेंगे, सब्जियां भी नहीं अच्छे से फ्राई हो पाएंगी। अब हम इसी स्टेज पर डाल देंगे उबले हुए चावल। चावल छोटे दाना या फिर बड़े दाना वाला कोई भी आप ले सकते हैं। ये छोटा वाला बासमती राइस है। चावल डालने के बाद में सोया सॉस डालेंगे। लाइट और डार्क दो तरह का होता है, तो कोई भी आप डालें, इसे भी अपने पसंद के हिसाब से डालें। जितना डालेंगे इसका कलर उतना ज़्यादा डार्क हो जाता है, इसलिए थोड़ा हिसाब से ही डालें। एक चौथाई चम्मच कुटी हुई काली मिर्च डाल दी है। नमक डाल लेंगे स्वाद के अनुसार। थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल लेंगे तीखापन लाने के लिए। अगर आप चाहें तो सिर्फ काली मिर्च का ही पाउडर डालें, उसकी क्वांटिटी बढ़ा दीजिए तो तीखा हो जाएगा। अब हम इसे जल्दी जल्दी से मिक्स कर लेंगे। बस इसे इतना मिक्स करना होता है हाई फ्लेम पर कि ये थोड़ा सा फ्राई हो जाए और जो चावल और बाकी की चीज़ें डाली हैं वो सब इसमें अच्छी तरह से सोया सॉस वगैरह सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाए। ये सब डालने के बाद में चावल को एक दो मिनट तक हाई फ्लेम पे बराबर चलाते हुए फ्राई कीजिए। बहुत ज़्यादा देर तक नहीं कुक करने की ज़रूरत होती है। और अब लगभग ये चावल आपके तैयार हो चुके हैं बनके, तो इन्हें हम किसी प्लेट में निकाल लेंगे और स्प्रिंग अनियन से इसे हम गार्निश कर देंगे। अगर आपके पास है तो, नहीं तो आप इसे ऐसे ही सर्व कर सकते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को, कैसी लगी हमें कमेंट करके बताना ना भूलें।